और कानूनी कार्रवाई निश्चित रूप से होगी मुखिया जी। ये मत समझिएगा कि चार गुंडों को लेकर के और चार बदमाशों को लेकर के आप इनको डरा दीजिएगा और इस माइक को खामोश करवा दीजिएगा, ये आपकी बस की बात नहीं। और एक बात और बोल देते हैं मुखिया जी, गड़बड़ी होगी, घोटाला होगा, गरीबों का पैसा लूटा जाएगा, पत्रकार को धमकाया जाएगा, तो निश्चित रूप से आप भगवान नहीं हैं, आप एक अपराधी हैं और अपराधियों की जगह जेल में होती है। आप समय का इंतजार कीजिए। उसके बाद भी देख रहे हैं कि जहां पे हम लोग इंटरव्यू कर रहे हैं दोस्तों, चारों तरफ जो है मुखिया जी के लोग बॉडी लैंग्वेज बना के खड़े हैं कि बेटा माइक में बोल रहे हो, माइक छीन लेंगे और जैसे उनके साथ किए थे, मारे थे, तुमको भी मारेंगे। दोस्तों यही हाल है इस पंचायत का। जो गलत का विरोध करेगा उसके कनपट्टी में थिरनेट सटेगा, लात जूता लगेगा, फर्जी केस होगा। और इसी तरह जब कोई आवा-, युवा आवाज उठाएगा तो चारों तरफ से लोग घेर करके डराने की कोशिश करेंगे। हम निवेदन करते हैं रोसड़ा अनुमंडल के सभी युवाओं की कि एक युवा है, इसकी मदद कीजिए, खबर को शेयर कीजिए ताकि कुंडल एक पंचायत में जितनी भी भ्रष्टाचार हो रही है सबकी निष्पक्ष जांच होकर आरोपी पर कार्रवाई की जाए। दोस्त, समस्तीपुर के डीएम साहब दबंगई का एक नज़ारा दिखाते हैं आपको। जिस सड़क पर हम बैठे हुए हैं ये कुंडल एक पंचायत है सिंघिया प्रखंड का, और यहाँ के मुखिया जी हैं चंद्रमणि सिंह जी, जो गुंडों को पालते हैं और जो गलत का विरोध करता है उस पे गुंडई करते हैं। और अभी हम न्यूज बना रहे हैं, बगल में एक शख्स है, थोड़ा कैमरा घुमा दीजिए उधर, बगल में एक शख्स है जो कहीं ना कहीं, जो एक पत्रकार है हमारे बगल में, इधर घुमाइए, हमारे बगल में एक पत्रकार हैं, इनको कहीं ना कहीं मानसिक रूप से प्रताड़ित करने के लिए कि तुम क्यों माइक में बोल रहे हो मुखिया जी के भ्रष्टाचार के खिलाफ, इनको डराने के लिए खड़े हैं। और ये पत्रकार हैं जो कहीं ना कहीं अपनी जान को जोखिम में रख करके ये कॉलम लिखते हैं पेपर में, भ्रष्टाचार को उजागर करते हैं। और सिंघिया प्रखंड के जो एडमिनिस्ट्रेशन है, बीडीओ साहब और भी जितने सारे लोग हैं, वो लोग सब लोग संरक्षण दे करके घोटाला करवाते हैं और निश्चित रूप से इस पत्रकार को प्रताड़ित करने का काम करते हैं। सोचिए, एक पत्रकार जो लिखता है कि हर पाँच वर्षों में टूटने के लिए ही बनाई जाती है सड़कें, पंद्रह दिन पूर्व बनी सड़कों में दिख रही दरार, और ये सच्चाई लिखना इस पत्रकार को इतना भारी पड़ जाता है कि यहाँ के दबंग मुखिया अपने दबंगों के साथ, चमचों के साथ, चाटुकारों के साथ इन पर हमला करवा देते हैं। और दोस्तों हमला ही नहीं होता है, इन पे झूठा केस होता है।
और केस होने के बाद भी इनको गांव में धमकी दी जाती है। हम अनुरोध करते हैं समस्तीपुर जिला और बिहार के सभी पत्रकारों का, इन पत्रकार का साथ दीजिए। आपने देखा कि रोसड़ा वाले कांड में एक पत्रकार के साथ हमारे साथ किस तरह का ट्रीट किया गया, इसी तरह से इस पत्रकार को प्रताड़ित किया जा रहा है। और निश्चित रूप से समस्तीपुर के सभी पत्रकार, ये कुंडल एक पंचायत है और इस पंचायत में इस पंचायत में जितनी भी सड़कें बनती है, मनरेगा से जितनी भी काम होती है, सब में खुल करके भ्रष्टाचार और घोटाला होता है। और ये अकेले पत्रकार हैं जो आवाज़ उठा रहे हैं। सिंघिया प्रखंड के हर एक पत्रकार दो हज़ार तीन हज़ार रुपया ले करके विज्ञापन चला करके बिकने का काम करते हुए जब सच्चाई दिखाते हैं तो इन पे हमला होता है और इनको डराया जाता है। लेकिन इनकी हिम्मत की दाद देते हैं कि इतनी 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 थ्रेटनिंग के बाद भी बीच सड़क पर हो करके मर्द की तरह गरज रहे हैं। और आप निश्चिंत रहिए, जब भी आप पर कोई जुल्म और ये होगा तो रोसड़ा जंक्शन आपके साथ खड़ा रहेगा और समस्तीपुर के सभी पत्रकार खड़े रहेंगे। और मुखिया जी से कह देते हैं, मुखिया जी ये जो घोपला घोटाला कर रहे हैं ये सब रुकवा लीजिए, क्योंकि ये मत समझिए कि श्री राम सिंह अकेला है, उसके साथ राजा भी खड़ा है और उसके साथ सब पत्रकार भी खड़े हैं और सच्चाई का साथ देने वाला रोसड़ा अनुमंडल का एक एक बच्चा खड़ा है। और उन अधिकारियों को भी हम कह देते हैं, सिंघिया प्रखंड के अधिकारियों को, आपको पता है ना कि क्या हुआ कुंडल एक पंचायत में, अंधे बने हुए हैं, दिखाना शुरू करें पंचायत पंचायत में जा करके कितना रुपया आप लोग प्रधानमंत्री आवास योजना में लेते हैं और कितना सड़क बनता है और कितना मनरेगा में लूटते हैं, दिखाना शुरू करें। इनको प्रताड़ित करना बंद किया जाए और कुंडल एक पंचायत के सड़कों की और योजनाओं की जांच की जाए। नमस्ते दोस्तों, अगर आप एक युवा हैं और अपने गांव में, पंचायत में, विधानसभा में, बिहार में, जिला में गलत चीज़ों को देख करके आपका दिल दुखता है, आप बदलाव करने की सोचते हैं, आप सोचते हैं कि दूसरे राज्यों में जिस तरह से दूसरा राज्य विकास कर रहा है, हमारा राज्य काहे नहीं विकास कर रहा। आप एक छात्र हैं और पढ़ने के लिए दूसरे राज्य जाते हैं कॉलेज में, आप एक आम बिहारी हैं और रोज़गार करने के लिए, मजदूरी करने के लिए दूसरे राज्य में जाते हैं और वहाँ का विकास, वहाँ की परिस्थिति को देख के आपको ऐसा लगता है कि काश हमारा बिहार भी ऐसा होता। और एक युवा के तौर पर आप सोचते हैं कि हमारा बिहार कैसे आगे बढ़ेगा। और आप देखते हैं बिहार में गांव से लेकर पंचायत तक और पंचायत से लेकर प्रखंड तक, प्रखंड से लेकर अनुमंडल तक और अनुमंडल से लेकर जिला तक और जिला से लेकर पूरे राज्य तक भ्रष्टाचार फैला हुआ। आज का एक शिक्षित युवा है, निश्चित रूप से कहीं ना कहीं उसका खून भी खौलता है, उसको बुरा भी लगता है और वो सोचता है कि हम अपने बलबूते किस तरह से बदलाव कर सकते हैं ज़मीन पर, अपने गांव में, अपने वार्ड में, अपने पंचायत। हमारे बगल में एक युवा खड़े हैं, और ये एक पत्रकार है और हमारी तरह सोशल मीडिया वाले नहीं, यह पेपर में लिखते हैं। कौन कौन पेपर में आप लिखते हैं?
राष्ट्रीय सहारा और प्रातः किरण।
राष्ट्रीय सहारा और प्रातः किरण में लिखते हैं और काफ़ी लंबे समय से लिखते हैं। और ये एक ईमानदार पत्रकार है। वो पत्रकार नहीं है कि मुखिया जी सबसे एक हज़ार, दो हज़ार रुपया विज्ञापन ले करके शुभकामना वाला विज्ञापन चला देते हैं और गांव में जब गड़बड़ी होती है, खराब सड़क बनता है, लूट होती है, तो ये चुपचाप हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाते हैं। ये एक ईमानदार थे और इनके गांव में इनके नज़र के सामने में एक घटिया सड़क बना और जिस सड़क पे हम लोग खड़े हैं दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं हुआ है। कितना समय हुआ है?
इसका बने हुए मुश्किल से ढाई महीना हुआ है, ढाई से तीन महीना हुआ।
ढाई से तीन महीना हुआ है और सड़क देखने में एकदम जर्जर लग रहा है, ऊपर का पूरा परत उखड़ चुका है। और इस तरह से समझिए कि इसके साइड में पटरा दे करके इसकी मोटाई दिखा दी जाती है और बीच में मटेरियल का नामो निशान नहीं होता।
आ, बिल्कुल, ये ये जो सड़क बनी थी ये आपको फरवरी माह के लास्ट में ये बनी है। पंद्रहवीं वित्त आयोग द्वारा सड़क बनी थी। बनने के पंद्रह दिन बाद ये सड़क टूट गई, जिसका कि खबर मैंने बाईस तारीख, बाईस मार्च दो हज़ार, ये कुंडल एक सिंगिया प्रखंड है।
कौन सा पंचायत है ये? रोड कौन बनवाए थे?
ये पंद्रहवीं वित्त आयोग द्वारा पंचायत के सचिव और मुखिया के द्वारा ये पंद्रहवीं वित्त आयोग का फंड है, ये उसी के द्वारा ये सड़क बनी है।
अच्छा।
और बनने के पंद्रह दिन के अंदर में यह सड़क टूट गई, टूटने लगी है।
अच्छा।
देख लीजिए सामने स्पष्ट है कि लोग बाद में जो है इसका रिपेयरिंग किए है, है ना। ये यहाँ का ये ये पहला सड़क नहीं है, इस तरह का जो है सैकड़ों मामला है। और ऐसा एक योजना नहीं है इस पंचायत के अंदर, कुंडल एक पंचायत के अंदर में जहाँ भ्रष्टाचार नहीं हो रहा है। मतलब सीधा लूटना है, एक मतलब ऐसे लूटना नहीं है, दोनों हाथों से लूटना है।
अच्छा अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ। एक पत्रकार के तौर पर जो आपका क्षेत्र होता है, ये सिंगिया प्रखंड से लिखते हैं और पूरे सिंगिया प्रखंड के सड़कों की जिम्मेवारी या कहीं गलत हो रहा तो उसके उजागर करने की जिम्मेवारी इनके कंधों पर है। लेकिन इनके घर के सामने में एक घटिया सड़क बन रहा है और इस सड़क में भ्रष्टाचार उजागर करना इनके लिए बहुत ज़्यादा भारी पड़ गया। क्या क्या हुआ आपके साथ जब इस सड़क के बारे में?
ये 22 तारीख को मैंने सड़क का खबर छापा, 22 मार्च 2022 को ये खबर छपी थी प्रातः किरण में। और भाई यहाँ के जो मुखिया है वो बहुत बड़का दबंग है। एक मान के कि चलिए कि जो अभी वर्तमान में पंचायती क्या कहते हैं वो मुखिया संघ के अध्यक्ष है, शराब माफिया है, उनको पूरा इलाका जानता है, उनके दबंगाई के शराब माफिया है, पूरे पंचायत में शराब बिकता है, खुलेआम शराब बिकता है, बेचवाते हैं इनके लोग, यही बेचवाते हैं।
मुखिया जी शराब बेचवाते नहीं नहीं, बेच बिकता है कि बेचवाते हैं? क्या नाम है मुखिया जी का?
चंद्रमणि सिंह, इनको इनको पूरा इलाका जानता है कि किस टाइप का मुखिया है।
अच्छा।
कई मुकदमा है इनके ऊपर में, ये कोई एक मुकदमा नहीं है इनके ऊपर। पटना एन कॉलेज में शास्त्री नगर में है इनके ऊपर केस, जो है लहरिया साहब दरभंगा में केस है, कुशेश्वर स्थान दरभंगा में केस है, उसके बाद बेनीपुर दरभंगा में केस है, सिंघिया थाना में केस है। मतलब जिला के पांच थानों में इनके ऊपर में संगीन धाराओं में केस है।
अच्छा श्री राम सिंह जी, एक बात बताइए कि जिनके ऊपर इतना ज़्यादा केस है, इतना संगीन धारा है, वो मुखिया कैसे बन जाते हैं?
मुखिया दबंगई से दबंगई से लोगों को डरा करके धमका करके जो है बस वोट देना है दो नहीं दोगे।
मतलब आज के आ, आज के डेट में भी लोग डरते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल डरते हैं नहीं दोगे। जब एक पत्रकार को खबर लिखने के लिए मर सरे आप सरे राह जो है गोली मरवा दिए वो तो मेरी जान बच गई भागे भाग।
आप आप बताए नहीं क्या क्या हुआ था?
ये 22 तारीख को हमने खबर छपाया और 24 मार्च को जो है जब मैं बाजार से लौट आ रहा था यहाँ पीछे में भी लोग खड़े हैं देखिए पीछे घुमाई कैमरा वही वही लोग लोग हैं यही लोग हैं जो अभी खड़े हैं। हाँ ये लोग सब सब मिलके जो है कि, कि, कि जो ये सब अपराधी हैं जब खड़ा होकर के सब देख रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं क्या मेरी गतिविधि है और फिर आप लोग चल जाइएगा फिर मैं हम पर कुछ ना कुछ होगा क्योंकि अब अपराधी है भाई अपराधी ऐसा अपराधी थोड़ी है।
हाँ हाँ। समस्तीपुर के डीएम साहब ये एक पत्रकार हैं और एक पत्रकार होने के नाते जब भ्रष्टाचार को उजागर करते हैं तो इन पर गोली चलाया जाता है, इनको झूठे हरिजन केस में फंसाया जाता है, इनकी मार पिटाई की जाती है और उसके बाद भी इनको हमेशा डर के साये में जीना पड़ता है कि किस समय इन पर हमला हो जाए, किस समय गोली चल जाए, किस समय इनको घर से खींच लिया जाए, किस समय इनके परिवार पर हमला किया जाए और जो अपराधी हैं वो खुलेआम घूमते हैं।
जी बिल्कुल ये बिल्कुल ये आप सामने है मेरी जहाँ मैं जहाँ मैं खड़ा हूँ ये मेरी ज़मीन है। और देखिए जो लोग हैं ये लोग मुखिया के लोग हैं और वही अपराधी है जो मारा हमको जो गोली चलाने वाले लोग हैं जो गोली चलाने वाले लोग हैं वो खड़ा है सामने में। वो ये दिखाना चाह रहा है ये दिखाना चाह रहा है कि भाई हम डर से बोले नहीं और हम तो भाई मरने वाले लोग हैं हम मरने वाले लोग हैं हम हम डरने वाले लोग नहीं हैं। आप एक बार गोली चलाइए हम पर दस बार गोली चलाइए बच गए फिर लिखेंगे फिर बोलेंगे। और कई आरटीआई मेरा फाइल है जिसका जवाब देना बाकी है। उसके बाद जो है मैंने डीएम साहब से भी सारी योजना का मैंने पंद्रह साल के योजना का इन लोगों का जांच करवा रहा हूँ पूरे पूरे दस दो हज़ार दस दो हज़ार दस से लेकर के दो हज़ार बाईस तक का मैं सारी योजना का इस बार जांच करवा रहा हूँ। कई आरटीआई मेरा फाइल है और उन लोग अभी तक दबा कर रखे हुए हैं। कारण ही बताता हूँ कि यहाँ के जो स्थानीय प्रशासन है, मैं नाम नहीं बोलना चाहूँगा भाई नाम बोलिएगा तो दिक्कत है।
स्थानीय प्रशासन, पुलिस,
स्थानीय प्रशासन, स्थानीय प्रशासन मतलब जो एडमिनिस्ट्रेशन है, एडमिनिस्ट्रेशन मतलब बी डी ओ साहब हो गए, जेई हो गए, उनकी मिली भगत से ये सड़क जो है एस्टिमेट अगर दो रुपये का योजना है तो योजना चार रुपये का बनाई जाएगी। उसके बाद चार रुपये की योजना अगर बनती है तो उस पर भी जो है क्या करना है कि एक रुपये का काम होगा। योजना दो रुपये का बनेगा, चार रुपया काम होगा एक रुपया का, तीन रुपया ये लोग बिचौलिया खा जाते हैं। इसमें मुखिया है, बड़ा पदाधिकारी सब है, सब जो है सचिव है, नाम के लिए सड़क बनी पंद्रह दिन, आप देखिए ना धंस गई सड़क, सड़क कई जगह दरार है, ये लोग झूठ मूठ को रिपेयर कर दिया है ताकि बचेगा नहीं। अरे बचने वाले नहीं हैं आप, आप कहीं चल जाइए, जांच होगी, जांच होगी और आप लोग जेल जाइएगा।
समस्तीपुर के डीएम साहब दबंगई का एक नज़ारा दिखाते हैं आपको जिस सड़क पर हम बैठे हुए हैं ये कुंडल एक पंचायत है सिंघिया प्रखंड का, और यहाँ के मुखिया जी हैं चंद्रमणि सिंह जी, जो गुंडों को पालते हैं और जो गलत का विरोध करता है उस पे गुंडई करते हैं। और अभी हम न्यूज बना रहे हैं, बगल में एक शख्स है, थोड़ा कैमरा घुमा दीजिए उधर। बगल में एक शख्स है जो कहीं ना कहीं, जो एक पत्रकार है हमारे बगल में, इधर घुमाइए, हमारे बगल में एक पत्रकार हैं, इनको कहीं ना कहीं मनो मनो मानसिक रूप से प्रताड़ित करने के लिए कि तुम क्यों माइक में बोल रहे हो मुखिया जी के भ्रष्टाचार के खिलाफ, इनको डराने के लिए खड़े हैं। और ये पत्रकार हैं जो कहीं ना कहीं अपनी जान को जोखिम में रख करके ये कॉलम लिखते हैं पेपर में, भ्रष्टाचार को उजागर करते हैं। और सिंघिया प्रखंड के जो एडमिनिस्ट्रेशन है, बीडीओ साहब और भी जितने सारे लोग हैं, वो लोग सब लोग संरक्षण दे करके घोटाला करवाते हैं और निश्चित रूप से इस पत्रकार को प्रताड़ित करने का काम करते हैं। सोचिए, एक पत्रकार जो लिखता है कि हर पाँच वर्षों में टूटने के लिए ही बनाई जाती है सड़कें, पंद्रह दिन पूर्व बनी सड़कों में दिख रही दरार, और ये सच्चाई लिखना इस पत्रकार को इतना भारी पड़ जाता है कि यहाँ के दबंग मुखिया अपने दबंगों के साथ, चमचों के साथ, चाटुकारों के साथ इन पर हमला करवा देते हैं। और दोस्तों, हमला ही नहीं होता है, इन पे झूठा केस होता है और केस होने के बाद भी इनको गांव में धमकी दी जाती है। हम अनुरोध करते हैं समस्तीपुर जिला और बिहार के सभी पत्रकारों का, इन पत्रकार का साथ दीजिए। आपने देखा कि रोसड़ा वाले कांड में एक पत्रकार के साथ हमारे साथ किस तरह का ट्रीट किया गया, इसी तरह से इस पत्रकार को प्रताड़ित किया जा रहा है। और निश्चित रूप से समस्तीपुर के सभी पत्रकार, ये कुंडल एक पंचायत है और इस पंचायत में इस पंचायत में जितनी भी सड़कें बनती है, मनरेगा से जितनी भी काम होती है, सब में खुल करके भ्रष्टाचार और घोटाला होता है। और ये अकेले पत्रकार हैं जो आवाज़ उठा रहे हैं। सिंघिया प्रखंड के हर एक पत्रकार दो हज़ार तीन हज़ार रुपया ले करके विज्ञापन चला करके बिकने का काम करते हुए जब सच्चाई दिखाते हैं तो इन पे हमला होता है और इनको डराया जाता है। लेकिन इनकी हिम्मत की दाद देते हैं कि इतनी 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 थ्रेटनिंग के बाद भी बीच सड़क पर हो करके मर्द की तरह गरज रहे हैं। और आप निश्चिंत रहिए, जब भी आप पर कोई जुल्म और ये होगा तो रोसड़ा जंक्शन आपके साथ खड़ा रहेगा और समस्तीपुर के सभी पत्रकार खड़े रहेंगे। और मुखिया जी से कह देते हैं, मुखिया जी ये जो घोपला घोटाला कर रहे हैं ये सब रुकवा लीजिए, क्योंकि ये मत समझिए कि श्री राम सिंह अकेला है, उसके साथ राजा भी खड़ा है और उसके साथ सब पत्रकार भी खड़े हैं और सच्चाई का साथ देने वाला रोसड़ा अनुमंडल का एक एक बच्चा खड़ा है। और उन अधिकारियों को भी हम कह देते हैं, सिंघिया प्रखंड के अधिकारियों को, आपको पता है ना कि क्या हुआ कुंडल एक पंचायत में, अंधे बने हुए हैं, दिखाना शुरू करें पंचायत पंचायत में जा करके कितना रुपया आप लोग प्रधानमंत्री आवास योजना में लेते हैं और कितना सड़क बनता है और कितना मनरेगा में लूटते हैं, दिखाना शुरू करें। इनको प्रताड़ित करना बंद किया जाए।
और कुंडल एक पंचायत के सड़कों की और योजनाओं की जांच की जाए। निश्चित रूप से हम सोशल एक्टिविस्टों से कहेंगे कि आरटीआई के जरिए जानकारी निकाली जाए इस पंचायत की और कानूनी कार्रवाई निश्चित रूप से होगी मुखिया जी। ये मत समझिएगा कि चार गुंडों को लेकर के और चार बदमाशों को लेकर के आप इनको डरा दीजिएगा और इस माइक को खामोश करवा दीजिएगा, ये आपकी बस की बात नहीं। और एक बात और बोल देते हैं मुखिया जी, गड़बड़ी होगी, घोटाला होगा, गरीबों का पैसा लूटा जाएगा, पत्रकार को धमकाया जाएगा, तो निश्चित रूप से आप भगवान नहीं हैं, आप एक अपराधी हैं और अपराधियों की जगह जेल में होती है। आप समय का इंतजार कीजिए। बोलिए क्या बोल रहे हैं?
देखिए खुले आप अपराधी हैं जो मेरे साथ क्राइम किए थे सो जो है दीपू कुमार खुले हैं पीछे आप खड़ा है आगे देख रहे हैं। ये लोग खड़ा है जान किसी जो है मानसिक टॉर्चर करने के लिए। और ये खास करके देखिए प्रशासन यहाँ प्रशासन तो बैठ करके इफ्तार पार्टी बना रहा है वो क्या पकड़ेगा? अभियुक्त जिस पर जो है थ्री जो है क्या कहते हैं कि आर्म्स एक्ट का केस है कई संगीन संगीन धाराओं में केस है उसके साथ बैठ के इफ्तार पार्टी कर रहा है वो क्या उसको पकड़ेंगे? आप सोच लीजिए कि पुलिस प्रशासन थाना प्रभारी और जो अनुसंधान करता है कुमार भुवन दोनों बैठ करके इफ्तार पार्टी मना रहे हैं।
सिंघिया थाना प्रभारी किसके साथ?
जो है चंद्रमणि सिंह जो मुख्य अभियुक्त हैं कांड संख्या उनसठ बाईस सिंघिया थाना कांड संख्या उनसठ बाईस के मुख्य
समस्तीपुर के एसपी साहब अभियुक्त के साथ इफ्तार पटा इफ्तार पार्टी मनाते हैं सिंघिया के थाना प्रभारी। सोचिए ऐसे में अपराधियों का मनोबल क्यों नहीं बढ़ेगा जब एक अपराध करने वाला थानेदार के साथ बैठ करके चाय पानी करता है, नाश्ता करता है और फल फूल खाता है।
जी बिल्कुल खास करके मैं पत्रकारों को भी मैं कहना चाहूँगा कि आइए और आकर के देखिए यहाँ ये स्थिति है कि आप एक एक डेग पर मनरेगा का योजना है हर एक डेग पर सिर्फ़ नक्शा का अगर आप 90 डिग्री का जो है कोन होता है अगर उसमें भी आप बदलिएगा तो उसमें भी जो है घोटाला है। मतलब डेग डेग में मनरेगा मनरेगा के नाम से जो है ये
आपको क्या लगता है कि इतना घोटाला होने के बाद भी इतने खुलेआम, इतने सुरक्षित तरीके से मुखिया जी कैसे घूम रहे हैं? और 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 उसके बाद भी देख रहे हैं कि जहां पे हम लोग इंटरव्यू कर रहे हैं दोस्तों, चारों तरफ जो है मुखिया जी के लोग बॉडी लैंग्वेज बना के खड़े हैं कि बेटा माइक में बोल रहे हो, माइक छीन लेंगे और जैसे उनके साथ किए थे, मारे थे, तुमको भी मारेंगे।
सेटिंग है।
दोस्तों यही हाल है इस पंचायत का। जो गलत का विरोध करेगा उसके कनपट्टी में थिरनेट सटेगा, लात जूता लगेगा, फर्जी केस होगा और इसी तरह जब कोई आवा-, युवा आवाज उठाएगा तो चारों तरफ से लोग घेर करके डराने की कोशिश करेंगे। हम निवेदन करते हैं रोसड़ा अनुमंडल के सभी युवाओं की कि एक युवा है, इसकी मदद कीजिए, खबर को शेयर कीजिए ताकि कुंडल एक पंचायत में जितनी भी भ्रष्टाचार हो रही है सबकी निष्पक्ष जांच होकर आरोपी पर कार्रवाई की जाए। दोस्तों।